हाई फ्रेंड्स मैं हूँ खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप फेस्बुक पर किसी भी फ्रेंड्स को या कोई भी परसन को आप रिक्वेस्ट सेंड करते हैं जैसे ही आप महाँ पर request पर click करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का error आ जाता है और इस तरह की आपको problem show होती है cannot send request और यहाँ पर कुछ इस तरह का error आपको देखने के लिए मिल जाता है so friends आप इस problem को कैसे fix कर सकते हैं facebook के अंदर किसी को भी request भेजने पर अगर आपको यह problem show हो रही है तो इसे आप कैसे ठीक करेंगे कैसे सही करेंगे so आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है so please चैनल को जरूर subscribe करें वीडियो को like करें and share करें so चलिए friends वीडियो को start करते है so friends इसके लिए आपको क्या करना होगा अपने mobile के अंदर facebook application को open कर लेना है जैसे friends यहाँ से आप facebook application open कर लेते हैं so यहाँ पर आपको request send करने में problem show हो रही है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा friends यहाँ पर आपको अपनी ID है जो facebook ID है उसे log out कर देना है log out करने के बाद है friends आपको यहाँ से back आ जाना होगा जैसे यहाँ friends यहाँ facebook के अंदर से back आ जाते हैं so आपको अपने mobile के अंदर play store application open कर लेनी है Friends जैसे आप यहाँ से play store application open करते हैं आपको पर कियर search बार मत्रों होता है यहाँ पर आपको facebook सर्च करना होगा जैसे आप यहाँ से facebook सर्च कर लेते हैं friends और अगर यहाँ पर आपको facebook update बता रहा है तो आपको facebook को अप्डेट कर लेना है अगर आप कई दिनों से facebook को अपडेट नहीं करते हैं तब भी friends आपको कई सारे problem शो होती है अगर आप update करते रहते हैं तो आपकी यहां से जो भी problem है वो fix होती जाती है दिरे दिरे इसलिए यहां से आपको facebook को update कर देना होगा और update करने के बाद है friends अब आपको क्या करना होगा अपने mobile के अंदर setting शो होता है उसके अंदर फ्रेंट्स आपको app manager के अंदर जाना होगा यह फिर आपके mobile में application apps ने मसे भी show हो सकता है उस पर click कर देना है जैसे इस पर click करते हैं friends आपके mobile में जितनी पर application सब आपको यहां से शो हो जाती है वह संतले सिर्द इस आपको facebook पे click करना होगा facebook पर जैसे आप क्लिक कर देतेयां आपको यहां पर storage का option में बिलेगा फेस्बुक आईडी को आपको लॉग इन कर लेना होगा इंशे से आप फेस्बुक आईडी लॉग इन कर लेते हैं आपके सामने जो प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही थी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए जो प्लीज वीडियो को ज़रूर लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वचिंग इन दिस वीडियो